इस वीडियो में हम बात करेंगे IDOL University of Mumbai distance open learning का एक बहुत बड़ा अपडेट आया है और ये अपडेट कल के दिन आया है। मैंने Instagram पे और टेलीग्राम पे अपडेट कर दिया था, ठीक है। और ये अपडेट क्या है इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और ये अपडेट कल के रात में जो है आया था। एक वीडियो मैंने टाइम टेबल का जो है ये अपडेट किया था, अगर आप देखे रहेंगे टाइम टेबल का वीडियोज़ मैंने अपडेट किया था। तो ये टाइम टेबल के वीडियो के बाद जो है ये अपडेट आया था, ठीक है। तो मैंने Instagram पे अपडेट कर दिया था और टेलीग्राम पे भी अपडेट कर दिया था। तो मेक श्योर आप फॉलो करके रखें, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा वीडियो के नीचे, ठीक है। तो ये क्या अपडेट है उसके बारे में बहुत सारे लोग पूछ रहे थे, सर ये डेट अगर जो है पोस्टपोन्ड हुआ है और ये कौन से कोर्स के लिए है, तो अभी दूसरा एग्जामिनेशन कब होगा, ठीक है। तो हम लोग बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे सिर्फ सिंपल लिखा है कि this is to inform you that following exams, following exams मतलब जो पाँच दिसंबर से और तेरह दिसंबर से और चौदह दिसंबर और बाईस दिसंबर से जो होने वाले थे, are postponed due to technical reason. कुछ टेक्निकल रीज़न था, इसकी वजह से जो है एग्जामिनेशन क्या कर दिया गया है, पोस्टपोन कर दिया गया है। क्या कर दिया गया है, पोस्टपोन कर दिया गया है, ठीक है। New dates will be declare as soon as earlier, मतलब जो नया डेट है वो नया डेट जो है आएगा बहुत जल्द ही, ठीक है। और वो कहाँ पे आएगा, वो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे आएगा, ठीक है। अगर आप यूनिवर्सिटी के आइडोल की वेबसाइट पे जाओगे वहाँ पे अपडेट हो जाएगा। दूसरा, आप मेरा यूट्यूब चैनल Instagram फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं, जहाँ पे मैं अपडेट कर दूंगा। ओके ना, अब ये पाँच दिसंबर से एग्जामिनेशन जो होने वाले थे F Y B com, F Y B A, यहाँ पे देखो क्लियरली मेंशन किया F Y B A, F Y B com, जो पाँच दिसंबर से तेरह दिसंबर तक चलने वाला था। और S Y B com, sorry S Y B A, S Y B com कौन सा सेमेस्टर थ्री के लिए फोर्टीन दिसंबर से ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को जो होने वाले थे पेपर, यहाँ पे टू लिखा है, मतलब सारे पेपर्स जो है वो पोस्टपोन किए गए हैं, ठीक है। और new dates will be declare soon, मतलब नया डेट जो है वो बहुत जल्द ही आइडोल अपडेट करेगा। तो सर अब एग्जामिनेशन कब तक हो सकता है, क्योंकि देखो ये पाँच दिसंबर से चलने वाला था, बाईस दिसंबर तक होने वाला था, तो सर नया डेट कब आएगा? देखो दिसंबर में एग्जामिनेशन कंडक्ट कराना सर पॉसिबल नहीं है। सर क्यों नहीं पॉसिबल? पॉसिबल है, रीज़न क्या है, न्यू ईयर है, ठीक है, उसमें क्रिसमस की छुट्टी रहेगी, बहुत सारे जो है हॉलीडेज़ हैं एक एक हफ्ते तक, तो इस ड्यूरेशन में एग्ज़ाम्स कंडक्ट कराना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं होगा आइडोल के लिए। तो सर एग्जामिनेशन कब होगा? तो देखिए फिक्स डेट तो मैं नहीं बता सकता, बट मैं एक एक्सपेक्टेशन बता सकता हूँ, आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, एक अजम्पशन के बेस में बता सकता हूँ, क्योंकि काफ़ी सालों से मैं आइडोल का अपडेट करता हूँ। तो examination may be mid of Feb January, ठीक है, जैन में जो है फर्स्ट 2024 का जो फर्स्ट मंथ होगा जैन जनवरी मंथ, उसमें मिड ऑफ जनवरी से जो है आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जा सकता है, न्यू डेट आ जाएगा, ठीक है। बाकी नया डेट आएगा तो मैं अपडेट कर दूंगा। ओके, तो ये दो क्वेश्चन थे काफ़ी सारे बच्चों के कि सर ये एग्जामिनेशन पोस्टपोन तो हो गया है, Instagram पे क्वेश्चन पूछा था सर एग्जामिनेशन तो पोस्टपोन्ड हो गया है, तो सर अब नया डेट कब आएगा? तो देखिए नया डेट आने के लिए तो काफ़ी टाइम है, बट आप ऐसा अज्यूम करके रखो तो अब एग्जामिनेशन 2024 में ही होगा, ठीक है। जैन के मिड ऑफ जैन से आप अज्यूम कर सकते हो या सेकेंड वीक, मतलब पन-, 10 तारीख के बाद ही जो है वो कंडक्ट कराएगा, क्योंकि 20 से 25 दिन पहले जो है एग्जामिनेशन का डेट आइडोल डिक्लेयर करेगा, ठीक है। सो आप न्यू ईयर अच्छे से सेलिब्रेट कीजिए, फिर उसके बाद जो है देखते हैं अभी नया डेट आएगा। बाकी थोड़ा टाइम मिले तो आप थोड़ा थोड़ा पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। बहुत सारे वीडियो लेक्चर्स हमारे चैनल पे हैं, Playlist में जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा तो आप चेक कर लीजिएगा एक बार, ठीक है। The revise date will be displayed on the website. ये कौन सा वेबसाइट है? जैसे मान लीजिए अगर आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाओगे वहाँ पे जो है अपडेट किया जाएगा। कैसे टा-, टाइम टेबल चेक करना है मैं बता देता हूँ। मैं हर बार क्या करता हूँ कि भाई बता देता हूँ ताकि कोई स्टूडेंट अगर पहली बार भी वीडियो देखे ना तो उसको समझ में आ जाए कि हाँ ये ऐसे चेक करते हैं, ठीक है। देखिए मेन जो होगा वो यहाँ पे कभी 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 यहाँ पे डिजिटल बोर्ड पे अपडेट कर दिया जाता है, ठीक है। या तो फिर आप एक सेक्शन ढूंढना है डेट ऑफ कमेंसमेंट वाला, ठीक है, ये डेट ऑफ कमेंसमेंट का है। इस टैब में आप आके जो है चेक कर सकते हैं। मैं इसको सिलेक्ट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो है आप आके चेक कर सकते हैं, ठीक है। बट अभी तक नहीं आया है, तो जब आएगा तो यहाँ पे दिखेगा डेट ऑफ कमेंसमेंट, ठीक है। बाकी टाइम टेबल अगर आपको देखना रहेगा तो टाइम टेबल के लिए एक दूसरा यहाँ पे टैब दिया है एग्जामिनेशन टाइम टेबल का, ठीक है। इसमें आप क्लिक करके आके चेक कर सकते हैं टाइम टेबल का, ओके। तो जब नया डेट आएगा तो यहीं पे अपडेट होगा, ठीक है। बाकी अगर आप आइडोल स्टूडेंट हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, फ्री है। और अगर आपको इन्फॉर्मेशन हमारी अच्छी लगती है, अगर अपडेट्स अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और एक और गुड न्यूज़ है कि हमारी जो फैमिली है यूट्यूब की, आइडोल डिस्टेंस ओपन लर्निंग के स्टूडेंट्स की, वो पचास हज़ार प्लस हो चुकी है। और हम जल्द ही कोई जो है डिस्काउंट्स या आप लोगों के लिए बेनिफिट्स के लिए कोई कोर्सेज ऐसे लॉन्च करेंगे जिसमें आपको ढेर सारा डिस्काउंट्स और फ्री में जो है आपको लर्निंग मिलने वाली है। सो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, Instagram पे भी, टेलीग्राम पे भी, सो that आपको अपडेट मिलते रहे IDOL University के रिलेटेड, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।